यहाँ परंपरा से चला आ रहा है कि पत्थर ही चढ़ाना।
इंसान जब समस्याओं से घिरा हो तो उसे भगवान की याद आती है और फिर शुरू होती है भगवान को मनाने की कोशिश। कोई भगवान गणेश को मोदक चढ़ाता है तो कोई भगवान हनुमान को लड्डू। भगवान शिव तो बेलपत्र चढ़ाने से ही प्रसन्न हो जाते हैं, वहीं शनिदेव को तेल अति प्रिय है। इन सब से अलग झारखंड के हजारीबाग के एक मंदिर में मनोकामना के लिए पत्थर चढ़ाने की परंपरा है। जी हां, आपने ठीक सुना, पत्थर चढ़ाने की परंपरा।
सबसे बड़ी विशेषता ये है कि माँ पंचबहनी, पांचों बहन की यहाँ पर वास है। और आपको आश्चर्य होगा कि यहाँ पर हम लोग का जो, जिनको हम लोग पूजा करते हैं वो पत्थर है।
ये अद्भुत पंचवाहिनी मंदिर हजारीबाग जिले के बड़का गांव के बादम इलाके में है।
ओम दीपं ज्योति।
इस मंदिर में पांच माताओं की पूजा की जाती है। इस कारण यहाँ पांच पत्थर चढ़ाने का विशेष महत्व है।
कि जब तक नहीं पत्थर चढ़ाइए तब तक आपका दुख दर्द जो है दूर नहीं होता है। इसलिए अपना दुख दर्द दूर करने के लिए, अपना मनोकामना पूर्ण करने के लिए यहाँ पर पत्थर चढ़ाया।
इस मंदिर का इतिहास बड़ा रोचक है। सोलह सौ पचासी ईस्वी में बादम रामगढ़ राज्य की राजधानी थी। यहाँ बादमही नदी बहती थी, जिसे अब हराहरो नदी के नाम से जाना जाता है। तब राजा हेमंत ने इस नदी के तट पर किला बनवाया था। कालांतर में नदी की वजह से किले पर खतरा मंडराने लगा तो राजा दलेल सिंह ने नदी की धारा बदलने के लिए चट्टानों को कटवा दिया। अपने राज्य और प्रजा की रक्षा के लिए राजा हेमंत सिंह पांच देवियों की पूजा अर्चना करते थे। तभी से पत्थर चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है।
जो चीज़ राजा दलेर सिंह जी ने बादम में बनाया वो उनकी दिलेरी को साबित करता है। पंचवाहिनी मंदिर जो वहाँ बनी हुई है वो पंचवाहिनी नदी के किनारे थी, उसकी धारा को मोड़ करके उन्होंने नदी को भी संरक्षित किया, मंदिर का निर्माण किया और किले का स्वरूप भी बिल्कुल सुरक्षित रहा। हाँ, चार सौ वर्ष अब हो गए, किला थोड़ा जीर्ण शीर्ण होते जा रहा है।
यहाँ जिस नदी का रास्ता बदला गया है, उसी नदी के पत्थर को मंदिर में चढ़ाया जाता है। मान्यता है कि मंदिर में जो भी सच्चे मन से मांगा जाए वो मनोकामना पूरी हो जाती है।
यहाँ पे पूजा अर्चना करने से सबको मनोकामना पूर्ण होती है और यहाँ से बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं पूजा करने के लिए।
यहाँ पे बड़का गांव समेत आसपास के सारे गांव के लोग आते हैं, श्रद्धालु लोग आते हैं, नहाते हैं और यहाँ नहा करके पूजा करते हैं। नहाने से वैज्ञानिक कारण बताया जाता है कि शरीर का चर्म रोग जितना होता है वो नष्ट हो जाता है।
पंचवाहिनी मंदिर ऐतिहासिक होने के कारण आस्था का एक अनूठा केंद्र भी है। इस मंदिर में अमीर गरीब का कोई भेदभाव नहीं होता, क्योंकि माता पंचवाहिनी को ना तो कोई भोग चाहिए और न महंगा चढ़ावा। मां तो बस पत्थर चढ़ाने में ही प्रसन्न हो जाती हैं। Bureau report, E T V Bharat.
चौबीसों घंटे लगातार खबरें देखने के लिए डाउनलोड करें E T V Bharat app.